मैगी कंपनी की शुरुआत अठारह सौ चौरासी में स्विट्ज़रलैंड में जूलियस मैगी ने की थी। उनका एम था कि वर्कर्स की फैमिली के लिए फ़ूड जल्दी से जल्दी पकाया जा सके और उसमें न्यूट्रिशनल इनटेक को भी इम्प्रूव किया जा सके। मैगी ने सबसे पहले मार्केट में प्रोटीन रिच मील्स को सेल करना शुरू किया और उसके बाद अठारह सौ छियासी में रेडीमेड सूप सेल करना शुरू कर दिया। अठारह सौ सत्तानवे में जूलियस मैगी ने मैगी जीएमबीएच नाम की कंपनी का फाउंडेशन किया। बाद में इस कंपनी को 1947 में नेस्ले ने एक्वायर कर लिया। इंडियन मार्केट में मैगी को लॉन्च करने के लिए दो मिनट मैगी का एम हमारी माँ की कन्वीनियंस को बढ़ाना था। कंपनी ने कैंपेन चलाया जिसमें ये दिखाया गया कि मैगी को सिर्फ दो मिनट में पकाया जा सकता है।
है तू
तेरी धुन कैसे ना सुनूं।
दिल में जो आया तू तेरी धुन कैसे न सुनूं झील चाहे मेरा।
दिल की सुन ली जाए आओ मैगी बनाएँ। फ्रॉम।
और इस कैंपेन के थ्रू ये दिखाने की कोशिश की गई कि मैगी को बच्चे खुद बिना माँ की मदद के बना सकते हैं। 2001 तक मैगी इंडिया में नेस्ले का कोर ब्रांड बन चुका था, पर अब इंडिया में धीरे-धीरे लोग हेल्थ कॉन्शियस होने लगे थे, जिसके लिए कंपनी ने टेस्ट भी और हेल्थ भी का कैंपेन चलाया और साथ में ही वेजिटेबल दाल आटा नूडल्स लॉन्च किया।
बन गई ना हेल्थ मजेदार सिर्फ दो मिनट में। New Maggi oats noodles Nestle.
पर आटा नूडल्स इंडियन कंज्यूमर को इतने पसंद नहीं आए, इसीलिए मैगी ने बाद में इसे मार्केट से विड्रॉ कर लिया। मैगी का टेस्ट मेकर एक ट्रेड सीक्रेट है। एक हज़ार करोड़ की नूडल मार्केट में धीरे-धीरे दूसरे कॉम्पिटिटर जैसे आईटीसी, एचयूएल, पतंजलि मार्केट में घुसने लगे, पर फिर भी मैगी अपनी टेस्ट की वजह से सबकी फेवरेट बनी रही।
ताज़ा कुटे भुने मसालों की नई रेसिपी जिसे वो पैन में बॉईल होती मैगी में डालती हैं और पकता है नया मैगी स्पेशल मसाला।
मैगी ने इंडिया की रूरल मार्केट, जो एक बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत ही वास्ट मार्केट है, पर बहुत ही प्राइस सेंसिटिव मार्केट है, इस मार्केट को भी कैप्चर करने के लिए कैंपेन चलाई, जिसके लिए मैगी कंपनी ने पाँच रुपए की मैगी लॉन्च की। 2015 तक मैगी ने इंडिया की 60% नूडल मार्केट को कैप्चर कर लिया था। मैगी देश के हर नुक्कड़ और कोने पर पाई जा रही थी। इसका कारण था मैगी नूडल्स का सस्ता होना, पोर्टेबल होना और इंस्टेंटली कुक कर लेना। पर 2015 में कुछ ऐसा हुआ जो कंपनी ने कभी सोचा भी नहीं होगा। 2015 में मैगी पर अस्थायी प्रतिबंध लगा दिया गया। Food safety and standard authority of India मतलब फिसाई ने अप्रैल 2015 में उत्तर प्रदेश के बाराबंकी प्लांट में सरप्राइज इंस्पेक्शन किया।
सैंपल को फिसाई की लैब में भेजा गया और रिपोर्ट में परमिसिबल लेवल से भी हाई लेवल का लेड और मोनोसोडियम ग्लूटामेट पाया गया, जो कंज्यूमेबल आइटम्स में यूज़ करना मना था। नेस्ले इंडिया लिमिटेड ने इस रिपोर्ट के खिलाफ अपील की और कहा कि मोनोसोडियम ग्लूटामेट नेचुरल प्रोसेस की वजह से आया था। ये बात उनकी वेबसाइट पर भी मेंशन करी गई और कंपनी ने री इंस्पेक्शन के लिए रिक्वेस्ट किया। इस अपील के बाद सैंपल को कैलकाटा में गवर्नमेंट ऑथराइज लैब में भेजा गया, जिसने फिसाई की लेबोरेटरी रिपोर्ट का ही समर्थन किया। इन रिपोर्टों के कारण हेल्थ कंसर्न की वजह से कई स्टेट्स में मैगी की सेल और उसके यूज़ पर बैन लगा दिया गया और 9 जून 2015 को फिसाई ने अगले पाँच महीनों के लिए मैगी पर नेशन वाइड बैन लगा दिया। इस नेशन वाइड बैन के कारण नेस्ले ने भी अपने सभी आउटलेट से मैगी के प्रोडक्ट को वापस ले लिया और प्रॉमिस किया कि जैसे ही लैब की रिपोर्ट क्लियर होगी, वैसे ही मैगी को दोबारा लॉन्च किया जाएगा। कंपनी ने लगभग 38 टन मैगी को, जो लगभग 320 करोड़ की थी, डिस्ट्रॉय कर दिया। इस बैन के बाद मैगी के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन, प्रीति जिंटा और माधुरी दीक्षित को ब्रांड को प्रमोट करने के लिए फटकार लगाई गई। उनके खिलाफ क्रिमिनल केस भी फाइल किए गए और अब इसका फ़ायदा मैगी के जो दूसरे कॉम्पिटिटर थे उन्होंने उठाना शुरू कर दिया। टॉप रेमन, यिप्पी, पतंजलि नूडल्स ने अपने नूडल्स को हेल्दी कहकर सेल करना शुरू कर दिया। और हो भी क्यों ना, मैगी का 60 परसेंट मार्केट शेयर उनके लिए अब खुल गया था। साउथ इंडिया में भी गवर्नमेंट ने नेस्ले के अगेंस्ट केस फाइल किया और कंपनी के अगेंस्ट 640 करोड़ का डैमेज चार्ज किया। मैगी पर बैन लगने के बाद नेस्ले कंपनी ने 17 सालों में पहली बार लॉस बुक किया था। लेकिन मैगी के लिए इससे भी बुरी बात यह थी कि मैगी अपने कस्टमर का, अपने कंज्यूमर का ट्रस्ट, विश्वास खोती जा रही थी और दूसरे ब्रांड मार्केट को एग्रेसिवली कैप्चर करने में लगे हुए थे। अब बात करते हैं कि मैगी जब मार्केट में इतने बुरे दौर से गुजर रही थी, ऐसे दौर से गुजरने के बाद भी मैगी मार्केट में वापस कैसे आ पाई? इसके लिए माना जाता है कि मैगी बहुत अच्छे से कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट कर रही थी। जब मैगी पर बैन लगाया गया था तब भी मैगी अपने कस्टमर के साथ जुड़ी रही। मैगी का एक एक्टिव सोशल मीडिया पेज था जिसके थ्रू वे सोशल मीडिया पोस्ट और एडवर्टीजमेंट के थ्रू अपने ऑडियंस से कनेक्ट रही। अपने फेसबुक पेज पे भी कंपनी बार बार ये पोस्ट कर रही थी कि जल्द ही उनका फेवरेट मैगी कंजम्पशन के लिए सेफ हो जाएगा।
कंपनी के लॉयल कस्टमर अभी भी कंपनी पर विश्वास कर रहे थे और कभी-कभी अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते थे कि वे अपने फेवरेट मैगी नूडल्स को कितना मिस कर रहे थे। उनके जवाब में भी मैगी ने कैंपेन चलाया, जिसमें दिखाया गया कि कैसे मैगी भी अपने कंज्यूमर को मिस कर रही थी। मैगी कंपनी ने अपने कस्टमर से कनेक्ट रहने के लिए एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया और साथ में ही एक क्वेश्चन आंसर का पेज भी बनाया, ताकि कस्टमर के जितने भी क्वेरीज हैं, उनके माइंड में जो भी सवाल हैं, उनका जवाब उन्हें दिया जा सके। अगस्त 2015 में बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस शर्त पर मैगी पर प्रतिबंध हटा लिया कि फिसई द्वारा रिपोर्ट की अप्रूवल मिलने के बाद ही मैगी को मार्केट में दोबारा लॉन्च किया जाएगा। और नवंबर 2015 में जब नेस्ले को फिसई की मंजूरी मिली तो मैगी ने अपने वेलकम बैक कैंपेन को स्टार्ट करना शुरू कर दिया। ये एक इमोशनल कैंपेन था जिसने कंज्यूमर का दिल फिर से जीत लिया। नेस्ले ने मैगी के 15 वेरिएंट लॉन्च किए। उन्होंने ई कॉमर्स जाइंट के साथ मिलकर वेलकम किट बेचना शुरू किया, जिसमें 12 मैगी के पैकेट इकट्ठे सेल हो रहे थे। कंपनी को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। स्नैपडील ने सिर्फ पाँच मिनट में साठ हज़ार मैगी के किट सेल कर दिए।
सब ठीक है हमारी मैगी में। मैगी ही नहीं, ऐसे लग रहा है मैं भी पास हो गई।
तो आइए हम समझते हैं हमें इस केस स्टडी से क्या सीख मिलती है। कुल मिलाकर हमने ये सीखा कि अंत में ये जो इमोशनल कनेक्शन होता है, जो आपका आपके कस्टमर के साथ है, वो इम्पॉर्टेंट होता है। ये इमोशनल कनेक्शन ही था जिसकी वजह से नेगेटिव पब्लिसिटी होने के बावजूद मैगी फिर से मार्केट में सेल होने लगी और मात्र दो साल में मैगी ने फिर से अपना 60 परसेंट मार्केट शेयर फिर से कैप्चर कर लिया और दूसरे कॉम्पिटिटर नूडल ब्रांड इस सिचुएशन का कुछ खास फ़ायदा नहीं उठा पाए। आई होप आप लोगों को ये केस स्टडी पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much.